बिहार की मंडियों में ना तो APMC Act लागू है और नहीं हाँ धान और गेहूं की सरकारी खरीद की कोई विवस्था बनी है ऐसे में यहां के गेहूं किसानों के लिए अब तक अपनी फसल बेचने का एक मात्र विकल्प यही था कि वो किसी ट्रेडर या बिचौलिये के हाथ हो जिस भी भाव पर वो चाहे अपना माल बेचते थे लेकिन अब एक सरकारी पहल से पहली बार ये संभाव हो पा रहा है कि एक ओर तो जहां किसान अपने घर से अपना गेहूं बेच रहा है वही बाद में समय के साथ इसके दाम में होने वाली बढ़ोतरी में भी उसको हिस्सा मिलने की संभावना बनी है पंजाब और हरियाणा ने जब हरित करांद की अगवाई करते हुए अपने उत्पादन को कई गुना बढ़ाया तो वहाँ की सरकारों ने भी नियूनतम समर्थन मूली को आधार बनाते हुए उन्हें सरकारी खरीद का सहरा दिया किसान और सरकार की इस जुगलबंदी का नतीजा ये हुआ कि इन दो राजियों ने पूरे देश की धाली भरने का जिम्मा उठा लिया लेकिन इससे सुदूर पूरू में बिहार में हालात एकड़म अलग हैं किसान ने तो फिर भी अपना पसीना बहा कर राजि को देश के छठे प्रमुख गेहु उतपादक राजि के तौर पर इस्थापित कर दिया लेकिन सरकार का साथ न मिलने से आज तक कमोबेश किसान अपनी उपज को बेचने के लिए इस्थानी ये बाजारों, साहुकारों और कारोबारियों के ही भरोसे है हाला कि अब विहार में भी पहली बार गेहु किसानों को बाजार से जोड़ने का एक सरकारी प्रयास शुरू हुआ है जिसकी अगुआई विहार ग्रामीर जीविका कारिक्रम यानि BRLP कर रहा है ये 500 टन की गेहूं खरीद बिहार के कुल लगभग 42 लाक टन गेहों उत्पादन का रत्ती भर्य है लेकिन इस पहल में सरकार की सीधी भूमिका और रूची को देखते हुए इसमें कोई शक नहीं कि बिहार के गेहों किसानों के लिए आने वाले दिनों में ये मील का पत्थर साबित हो सकता है फिलहाल इस खरीद प्रक्रिया से बिहार के मुझाफरपुर में 2000 किसानों के करीब 30 उत्पादक सम्मूहों को जोड़ा गया है जिन से जीविका की टीम गाउं में जाकर गेहों की खरीद करती है हम लोगे दो परकार से प्रकुरिमेंट करते हैं एक परकार से जो हमारा गवाँ से उठाते हैं तो वहाँ बजार समिती के रेट से 10 रुपया ज़्यादा देते हैं और यहां पर अगर पहुचा करके देते हैं तो 50-60 रुपया ज़्यादा देते हैं बिहार देश के उन चुनिंदा राज्यों में शामिल है जहां क्रिशी उत्पात विपड़न समिती यानी APMC कानून लागू नहीं है इसलिए जब हम यहां मंडी की बात करते हैं तो उसका मतलब केवल एक ऐसी जगह से होता है जहां बड़े व्यापारी किसानों का माल खरीते ह हैं लेकिन यह सारी खरीत बिना किसी सरकारी निगरानी के होती है ना बोलियों में कोई पारदर शिता होती है और ना ही तौल में ऐसे में किसानों को जीविका की खरीत के फाइदे शीशे की तरह साफ नजराने लगे हैं पिछला साल मंडी में ले जाना परता था तो आने जाने का खर्च भी लगता था इस बार अथी पीजी के माद्धेयम से हम लोग वजन करा के रख देते हैं और गारी का भड़ा भी नहीं लगता है और सब से पीजी से बिचने का यह मुनाफ़ा है जे बिचौली आलोग है यह मंडी में ले जाते थे मंडी ले जाते थि लेकिन गारे के खर्चा भी लगता था आने जाने के खर्चा बहुत लग जाता था किसानों से खरीदे गए गेहूं के भंधारण के लिए जीविका ने एक गोदाम भी किराए पर लिया है जहां इलेक्रोनिक मचीन से उपज की तौल की जाती है इसके अलावा बाकाइदा कमोडिटी एक्सचेंज NCDEX के गुर्वत्ता मानकों के अनुरूप फसल को तयार करने के लिए यहां क्लीनिंग और ग्रेडिंग भी की जाती है क्योंकि खरीद किये गए गेहों को एक्सचेंज के प्लेटफॉर्म से ही बेचे जाने की योजना है यहां तक कि एक्सचेंज के मानकों के अनुरूप उपज को तयार करने के लिए जीविका भी अपने प्रतिनिधियों के जरिये किसानों को क्लीनिंग और ग्रेडिंग जैसी कोस्ट हार्वेस्ट गत्वधियों के लिए प्रशिक्षित कर रही है अभी हम लोग क्वालिटी स्पेसिफिकेशन के लिए सबसे पहले हम लोग विलेज के अस्तर पे अपने वी आर्पी को पहले ट्रेंट करते हैं वीरपी के ट्रेणिंग होने के बाद वीरपी पीजी को ट्रेंड करते हैं पीजी औफिस बिरस को सेंग ट्रेंद करते हैं तक раз अगल बरने कि क्वालिटी के बारे में सब लोग ससखथ हो पाएं तो अवी जो हम लोग की क्वालिटी स्पेसिफिकेशन एंसीडियेक्स के मानिता ग्यानुसा हम लोग नमी की मात्रा दस से बारा परसेंट लेके चल रहे हैं जो टूटे हुए दाने होते हैं उसको 0.5% ले रहे हैं दूसरे फॉरेन मैटर जिसको दानों के अतरिक जो भी होते हैं उनको फॉरेन मैटर और यहां पर पिछले 27 अप्रिल से माल आ रहा है अभी तक लगवग 125 किसान अपना माल यहां जमा कर चुके हैं जिनका गियों का टोटल वज़न 400 एमटी है दरसल जीविका से जोड़ने के बाद भाव ताउल और ट्रांस्पोर्ट के अलावा एक और बड़ा फाइदा यहां के किसानों को हुआ है वो अंजाने में ही क्रिशी कमोडिटी एक्शेंज NCDEX के राष्ट्री नेटवर्क के जरिये न केवल हेजिंग जैसे इंस्ट्रूमेंट का फाइदा उठा रहे हैं बलकि उन्हें भंडारन का लाव उठा कर बाद के महीनों में गेहों की बड़ी कीम्तों का लाव भी मिलने लगा है और फिर अक्टूबर नुवंबर तक उसको हम पूरी सेल करके फिर भी जो भी प्रोफिट होगा वहम पीजी मेंबर्स को जो भी बिट्टी दे रहे हैं उनको हम फैदा कुछा देंगे पीजी के साथ है काम किये हैं दो हजार किसानों के साथ और इसके बाद में इसको हम खरीद कर अपने गोदाम में एश्टाव कर दिये उसके बाद NCDX के माध्यम से इसको हम बेचे के मुझफरपुर के बोचहा प्रखंड में 33 गावों से शुरू हुई इस पहल से उत्साहित होकर बिहार सरकार ने अगले सीजन में 120 नए उत्पादक समुहों को जोड़ने की योजना बनाई है और लक्ष है मुझफरपुर से 5000 टंगेहों की खरीद का जाहिर है केवल एक जिले मुझफरपुर से एक सीजन में 10 गुनाज ज्यादा की खरीद की महत्वा कांग्शी योजना अगर अपनी राह पर चल निकली तो बिहार का किसान भी देश के क्रिशी मान चित्र में समरिधी का एक नया प्रफीग बनकर उभर सकेगा हर किसान ये जानता है कि जिस समय वो अपनी फसल मंडी में बेच रहा होता है वो उस साल के लिए उस फसल का सबसे कम कीमत का समय होता है लेकिन उसके पास कोई विकल्प नहीं होता क्योंकि उसकी शमता नहीं होती कि वो गोदाम में अपना माल रखकर उसका दाम बढ़ने का इंतजार कर सके लेकिन अब जीविका की इस पहल से हर किसान के पास ये ताकत आ गई है कि वो गोदाम में अपना माल रख सकता है और उससे पहले उससे उसकी कीमत भी मिलती है और बाद में जो मुनाफ़ा उस रखे हुए माल पर होने वाला है वो भी उसे हासिल हो जाएगा मुजफरपुर से मंडी.com के लिए अनिलवच के साथ धुवन भास कर झाल